हरे कृष्णा, जय श्रील प्रभुपाद। भगवान श्री कृष्ण आज अर्जुन जी को बता रहे हैं कि जो व्यक्ति अपने कर्म इंद्रियों को तो नियंत्रित कर लेता है, परंतु अपने मन में इंद्र विषयों का चिंतन करता है, वह व्यक्ति सबसे बड़ा धूर्त है, क्योंकि वो स्वयं को धोखा देता है। तो चलिए इसके बारे में आज और जानते हैं और आज का छठवां श्लोका करते हैं। आज का छठवां श्लोका, कर्म इंद्रियाणि संयम्य य आस्ते मनसा स्मरन्, इंद्रियर्थान् विमूढ़ात्मा मिथ्याचारः स उच्यते। अर्थात जो कर्म इंद्रियों को वश में तो करता है, किंतु जिसका मन इंद्र विषयों का चिंतन करता रहता है, वह निश्चित रूप से स्वयं को धोखा देता है और मिथ्याचारी कहलाता है। अब अनुवाद के अनुसार जो व्यक्ति या महात्मा ऊपर से तो साधु की वेशभूषा में हो, परंतु मन में अंदर से इंद्र विषयों का चिंतन करें तो उनके लिए सब कुछ व्यर्थ है। वो खुद को ही धोखा देते हैं। वे अपने शिष्यों को बहकाने के लिए शुष्क दर्शन के विषय में भी व्याख्यान दे सकते हैं, किंतु वे सबसे बड़े धूर्त हैं। ऐसे धूर्त का चित्त सदैव अशुद्ध रहता है। उसके सारे ज्ञान के फल माया द्वारा हर लिए जाते हैं, परंतु जो व्यक्ति केवल कृष्ण भावनामृत में होता है, उस व्यक्ति की आत्मशुद्धि हो जाती है। अतः वह व्यक्ति सदैव ठाकुर जी की सेवा करके खुश रहता है और उसका मन हमेशा ही प्रसन्न रहता है। इसीलिए हमें एक प्रमाणिक गुरु के पास जाना चाहिए और उनसे ही सारा शास्त्र का ज्ञान लेना चाहिए। आज का सुविचार, अगर हम ऊपर से तो दिखावा करें कि हम वेशभूषा में हैं और तिलक लगाया है, कंठी डाली है, परंतु मन में ठाकुर जी को नहीं बसाए और ध्यान इंद्र विषयों में है, तो ऐसे दिखावे से कोई फायदा नहीं होने वाला। और अगर हम अंदर से चाहते हैं कि अगर कृष्ण की सेवा नहीं की तो कुछ नहीं चाहिए, फिर देखना कैसे आपका मन कहेगा कि जितनी सेवा मिली ये कम है, और दीजिए मेरे प्रभु। और इससे ये सब तभी हो सकता है जब हम नाम जप करें। उसके लिए हमें हमेशा एक काम करना होगा, हमेशा जपते रहिए, हरे कृष्ण हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे, और हमेशा खुश रहिए। इसी के साथ भगवत गीता यथारूप का छठवां श्लोक पूरा हुआ। इस चैनल को लाइक और सब्सक्राइब भर भर के करते रहिए और हमेशा खुश रहिए। हरे कृष्णा, जय श्रील प्रभुपाद।